Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो से हम एक नई प्लेलिस्ट को स्टार्ट करने जा रहे हैं जो बेस्ड होगी हमारी Digital Marketing Strategies of different Businesses के अराउंड। एक एक करके हम लोग देखेंगे कि अलग-अलग बिजनेस के लिए या अलग-अलग बिजनेस टाइप के लिए हम लोग किस तरीके से Digital Marketing Strategy, एक पावरफुल Digital Marketing Strategy है वो डिवाइस कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। बट स्पेसिफिकली किसी बिजनेस के ऊपर जंप करने से पहले हमें यह समझना होगा कि एक जनरलाइज Digital Marketing Strategy क्या होती है, और जब हम Digital Marketing Strategy क्रिएट करने जाते हैं तो उसके जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं वो क्या होते हैं। अब एलिमेंट्स का यहां पर मतलब सीधा सा है, देखो अगर मैं आपसे बोलूं कि SEO के एलिमेंट्स क्या है तो आप बोलोगे ऑन पेज, ऑफ पेज और टेक्निकल SEO जो है वो SEO के एलिमेंट्स हैं। ऐसे ही Digital Marketing Strategy में इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं, किन चीजों का हमें ध्यान रखना चाहिए ताकि हम बेहतर Digital Marketing Strategy जो है वो बना सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि Digital Marketing Strategy बना ही क्यों रहे हैं, उसका पर्पस क्या है, उसका गोल क्या है, इन सभी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को देखने के बाद ही आप जो दूसरे मेरे Digital Marketing Strategy के वीडियोस हैं उनको आप देखिएगा, जो एक एक बिजनेस को ध्यान में रख के बनाई गई वीडियोस होंगी। बट ये वाला वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपके बेस को काफी स्ट्रांग कर देगा। तो सबसे पहले मैंने यहां पर लिखा हुआ है what is Digital Marketing Strategy, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे, and what are the elements of Digital Marketing Strategy, क्यों हम Digital Marketing Strategy बनाते हैं। तो उसके जो रीजंस हैं कि क्यों हम लोग Digital Marketing Strategy बनाते हैं, उसका जो आंसर है वो आपको यहां देखने को मिलेगा। सबसे पहले ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। अब जो रिसोर्सेज की बात है वो यहां पर है बेसिकली बजट से रिलेटेड, कि किस तरीके से हम ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ बजट करेंगे, इसके लिए हमें Digital Marketing Strategy की जरूरत पड़ती है। अब इसका मतलब क्या है, देखो मान लेते हैं आपका बजट है वन थाउजेंड रुपीज, ये केवल एग्जाम्पल है, ठीक है। और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन का मतलब होता है कि मिनिमम इनपुट्स डाल के फाइन हम मैक्सिमम जो आउटपुट है वो लग-, ले सकें। तो अगर कोई आपसे ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन टर्म की ही मतलब समझना चाहता है तो इसका सीधा सा मतलब यही होता है कि मिनिमम एफर्ट्स डाल के किस तरीके से हम मैक्सिमम आउटपुट ले सकें। तो किस तरीके से मिनिमम बजट के ऊपर हम मैक्सिमम जो है रिस्पॉन्स ले सकें, इसी को हम लोग ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ बजट बोलेंगे, और बजट यहां पर रिसोर्स है, फाइन। तो अब देखो स्ट्रैटेजी की इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ जाती है कि पता चला कि जो बजट आपको सर्च एड्स में एलोकेट करना था वो आपने डिस्प्ले एड्स में कर दिया। रीमार्केटिंग एड्स के लिए आपने कोई बजट एलोकेशन ही नहीं रखा, आपने ये ध्यान ही नहीं दिया कि रीमार्केटिंग में हमें कितना बजट स्पेंड करना है, उसके लिए कोई स्ट्रैटेजी ही नहीं बनाई। तो ये सारी चीजें ना आपको स्टार्टिंग में ही डिवाइस कर लेनी होंगी, स्टार्टिंग में ही समझ लेना होगा बिजनेस के लिए कि हमारे पास जो बजट है उसको हम किस तरीके से डिवाइड करेंगे, कितना बजट हम Facebook में लगाएंगे, कितना बजट हम गूगल में लगाएंगे, कितना बजट हमारा SEO में स्पेंड होगा, कितना बजट हमारा, अ, जो है वो मान लेते हैं यहाँ पर कि रीमार्केटिंग एड्स है उसमें होगा, कितना हमारा नेटिव एड्स में होगा, कितना हमारा ब्रांडिंग में होगा, कितना हमारा ग्राफिक डिजाइनिंग में होगा। तो ये सारी चीजें जो है अगर आपको स्टार्टिंग में ही पता होंगी और किस टाइप से इनके ऊपर आप बजट एलोकेट करोगे, ये सारी चीजें अगर आपको स्टार्टिंग में ही पता होगी तो आपका जो बजट एलोकेशन है वो ऑप्टिमम तरीके से हो जाएगा। ये तो बजट एलोकेशन की बात कही मैंने, और बजट एलोकेशन की बात मैंने इसलिए कही क्योंकि अभी Digital Marketing Strategy में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं मीडिया प्लानिंग। ठीक है, मीडिया प्लानिंग का मतलब यही होता है कि किस हिसाब से आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो अपने एड्स हैं उनको रन करेंगे, उसके पीछे का आपका एजेंडा क्या है, उसके पीछे आपका गोल क्या है और उस पर आप किस प्लेटफॉर्म के ऊपर कितना जो है स्पेंड करेंगे, कितना बजट रखेंगे। तो ये सारी चीजें ना मिलके आपकी Digital Marketing Strategy जो है वो बनाती है। तो काफी मेहनत लगती है, इतना आसान भी नहीं है। अगर आप एक बेहतर सॉलिड Digital Marketing Strategy जो है वो एज अ प्रपोजल भी अगर आप अपने क्लाइंट को देना चाहते हैं, कोई अच्छा बड़ा क्लाइंट है आपके पास उसको देना चाहते हो, काफी मेहनत और काफी रिसर्च आपको करनी पड़ेगी। अब अगर थोड़े से पॉइंट्स के ऊपर आ जाए कि Digital Marketing Strategy को बनाते किस तरीके से हैं, किन-किन चीजों का हमें ध्यान रखना चाहिए, तो आपको क्लियरिटी होती जाएगी। गाइस मैं अभी फिर से बता दे रहा हूं, एक वीडियो में सारी चीजें क्लियर हो जाएं ये जरूरी नहीं है, बट बहुत कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज इस वीडियो सीरीज को जब आप फॉलो करेंगे, जिसमें मैं बहुत सारे वीडियोस लेकर आऊंगा Digital Marketing Strategy से रिलेटेड, तभी आप परफेक्टली Digital Marketing Strategy जो है वो बना सकेंगे। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि understand the nature of business. अब देखो, कोई जैसे ज्वेलरी बिजनेस वाला आपके पास आता है, कोई पैकर्स एंड मूवर्स वाला आपके पास आता है, कोई आपके पास कोचिंग इंस्टीट्यूट वाला आता है और उसकी आपको Digital Marketing करनी है, तो आपको इन क्लाइंट्स के साथ बैठना पड़ेगा, इन क्लाइंट्स के बिजनेस मॉडल को आपको समझना पड़ेगा। वही मैंने यहां पर लिखा हुआ है कि सबसे पहले जो बिजनेस के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो आपके पास एक जगह लिखे होने चाहिए, चाहे वो आप एक्सेल में लिखें, चाहे डॉक में लिखें, चाहे डायरी में लिखें, that is totally up to you, but वो आपके पास लिखे होने चाहिए। नेचर ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है कि वो बिजनेस लोकल है। जैसे मैं बात करूं पैकर्स एंड मूवर्स, तो पैकर्स एंड मूवर्स अगर लोकल, लोकली ऑपरेट करता है तो उस बिजनेस का नेचर लोकल है। अगर कोई ऐसा बिजनेस है जो ग्लोबली ऑपरेट करता है या इंडिया लेवल पर पैन जो है वो ऑपरेट करता है, उसका प्रेजेंस जो है वो अक्रॉस ने-, नेशन है, तो वो आपके नेचर ऑफ बिजनेस में आएगा या जो कैरेक्टरिस्टिक्स है बिजनेस की उसमें आएगा, तो वो आपको वहां पर मेंशन करना होगा। बिजनेस ऑनलाइन है या ऑफलाइन है और बिजनेस का मॉडल क्या है, मतलब हम यहां से डायरेक्ट सेल्स कर रहे हैं या हमसे हम लीड जनरेट कर रहे हैं, हम क्या चीज कर रहे हैं, that is basically business model. और वो बिजनेस किस तरीके से ऑपरेट करता है, उसके रेवेन्यू का क्या मॉडल है, ये सारी चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए बिल्कुल स्टार्टिंग में। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूं क्योंकि यहां पर बात जो है ना वो बजट स्पेंड करने की, जैसे मैंने लिखा, अगर आपको रेवेन्यू मॉडल के बारे में ठीक से क्लियरिटी नहीं होगी तो आप प्लान बना ही नहीं पाओगे कि मैं कितना बजट स्पेंड करूं, मैं कितना आरओआई एक्सपेक्ट करूं, मेरा कन्वर्जन रेट कितना होना चाहिए। तो आपको क्लाइंट के साथ बैठना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा उनके बिजनेस को समझने के लिए। तो ये पहली चीज है। ऐसा नहीं कि अगर आपको Google Ads आता है या आपको Facebook Ads आता है तो आप एक बहुत अच्छी Digital Marketing Strategy बना सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Digital Marketing Strategy सॉलिड किसी भी बिजनेस के लिए बनाने के लिए आपको उस बिजनेस के नेचर को समझना पड़ेगा। This is point number 1, note करते जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। और मैं इस चीज को प्रैक्टिकली करता हूं तो मुझे पता है कि ये सारी चीजें मेरा जो वर्क है ना उसको कितना ईजी कर देती है, मेरे लिए कितनी आसानी हो जाती है, क्योंकि ये मेरे रूटीन में आ गया। मैं इतनी मीटिंग्स करता हूं, इतने क्लाइंट से डिस्कशन करता हूं, तो ये सारी चीजें मेरे रूटीन में आ गई। उन्हीं चीजों को मैंने यहां पर पीपीटी के फॉर्म में आपको दे दिया है, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करके। सेकंड जो पॉइंट है that is research around customers persona. जब आपको उसके बिजनेस का नेचर समझ में आ जाएगा तो एक्चुअली आप कर क्या रहे हो, आप Digital Marketing के थ्रू उसको ज्यादा कस्टमर्स ही तो लाकर दे रहे हो, उसका बिजनेस ही तो बढ़ा रहे हो। तो आपको क्या ये नहीं पता होना चाहिए कि उसका जो आइडियल कस्टमर है वो कौन है? और आइडियल कस्टमर की एट्रीब्यूट बेसिकली डिफाइन होती हैं कस्टमर के पर्सोना से। कस्टमर का पर्सोना क्या है? कस्टमर का पर्सोना सीधा सा मतलब ये होता है कि अगर मैं आपके लिए एक आइडियल कस्टमर हूं तो मेरे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर, अ, लेट से कोई टॉयज बनाने वाली कंपनी है, टॉयज बनाने वाली कंपनी, तो उसका जो बायर पर्सोना होगा वो क्या होगा? जो लोग पेरेंट हैं, ठीक है, जो लोग पेरेंट हैं, ये एक कैरेक्टरिस्टिक हो गई कि जो लोग पेरेंट हैं, ठीक है, उनकी एज ग्रुप हमने रख दिया कि उनकी एज ग्रुप 27 से लेकर 45 के बीच में होनी चाहिए, वो इन सिटीज में रहने चाहिए, ठीक है, वो, अ, जो है टॉयज में इंटरेस्ट रखने वाले लोग हों। तो इस टाइप से जो एट्रीब्यूट्स होंगे, जो लोगों का कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, वही बेसिकली कस्टमर पर्सोना बनाती है। तो you must know all the attributes of your targeted person. जिस भी ऑडियंस को आप टारगेट करेंगे उसके जो एट्रीब्यूट्स है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो आपको पता होनी चाहिए। आज के टाइम में बहुत सारे इंटरनेट के ऊपर आपको ऐसे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जो कस्टमर पर्सोना से रिलेटेड हैं। मैं ही कोशिश करूंगा कि आगे आने वाले टाइम में आपको कस्टमर पर्सोना के जो, अ, शीट है या जो उसकी टेम्पलेट है वो मैं एक्सेल पे या कहीं पर आपको दिखा दूं ताकि आपको और अच्छे से वो चीज़ समझ में आ जाए। बट सीधा सा मतलब ये है कि कस्टमर पर्सोना का मतलब ये होता है कि आपका जो भी टारगेट ऑडियंस है, जो भी आपका टारगेट ग्रुप है, यहां पर तो मैंने टारगेट पर्सन या टारगेट ऑडियंस यूज किया है, बेसिकली एक और टर्म यूज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं टारगेट ग्रुप। कहीं कहीं पर आप देखोगे शब्द लिखा होगा टीजी, तो कंफ्यूज नहीं होना है, समझ जाना है कि टीजी का मतलब क्या है, टारगेट ग्रुप, जो हमारी टारगेट ऑडियंस है। तो उसका जो कस्टमर पर्सोना है वो आपको बिल्कुल और बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है, ये चीज आपके पास लिखी होनी चाहिए। अब इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, किसी क्लाइंट के साथ बैठोगे, उनके साथ डिस्कशन करोगे तो इन सारी चीजों में टाइम लगेगा। अच्छी एजेंसीज क्या करती हैं, वो एक पहले से ही फॉर्म बना के रख देती हैं, ठीक है। बहुत सारी एजेंसीज ऐसी होती हैं जो रिक्वायरमेंट्स का फॉर्म पहले से ही बना के रख लेती हैं और वो अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर कर देती हैं, तो क्लाइंट उसमें बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल कर देता है, तो एजेंसीज के पास वो एज अ रिकॉर्ड आ जाता है और फिर एजेंसीज उसके बेसिस पर जो है वो डिसीजन लेती हैं और एजेंसीज उसके बेसिस पर फर्दर जो Strategies हैं वो क्रिएट करती हैं। तो I believe ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा, ये दो पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद थर्ड पॉइंट जो है आपका वो ये है, analyse searches happening, analyse your competitors, competitors ads on internet. अब आपको बिजनेस के नेचर के बारे में पता चल गया कि बिजनेस क्या है, आपको ये पता चल गया कि उस बिजनेस का जो टारगेट ग्रुप है वो कौन है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। अब जब आपको इतनी सारी चीजें पता चल जाती तब फिर आपको ये समझना है कि इस बिजनेस को लेकर इंटरनेट के ऊपर क्या हो रहा है। जैसे कि अगर कोई बिजनेस है तो उसके अराउंड जो सर्चेज हैं वो कैसी हो रही हैं गूगल के ऊपर, वो आपको स्टडी करना है। आपके बिजनेस से रिलेटेड जो दूसरे कॉम्पिटिटर्स हैं वो किस टाइप के एड्स रन कर रहे हैं Facebook के ऊपर, Facebook Ads लाइब्रेरी में जाकर आपको इस चीज को चेक करना है। जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो आपके कीवर्ड्स के ऊपर कहां पर रैंक कर रहे हैं उसको आपको स्टडी करना है, उसका आपको पूरा एक डॉक्यूमेंट बनाना है। तो ये सारी चीजें आपको करनी है, ठीक है। और ये सारी चीजें आपको solid digital marketing strategy construct करने में हेल्प करेंगी। उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है वो ये है, analyse the searches happening on Google related to your business. जैसा मैंने बताया आपको ये स्टडी करना पड़ेगा कि किस तरीके की जो सर्चेस हैं हमारे बिजनेस से रिलेटेड वो गूगल के ऊपर हो रही हैं। क्योंकि अगर मैं सर्चेस के बेसिस पर यहां पर कुछ आपको बताना चाहूं तो जैसे इंफॉर्मेशनल सर्चेस हो रही होंगी तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि अगर इंफॉर्मेशनल सर्चेस बहुत ज्यादा हो रही है, जैसे कुछ आपने कीवर्ड्स आइडेंटिफाई कर लिए, कीवर्ड 1, कीवर्ड 2, कीवर्ड 3, आपने देखा ये इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स हैं और इनकी सर्चेस बहुत ज्यादा हो रही हैं, इनका जो सर्च वॉल्यूम है बहुत ज्यादा है, तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि इंफॉर्मेशनल सर्चेस बहुत ज्यादा हो रही है, इसका मतलब हमें ब्लॉग की तरफ जाना पड़ेगा। तो आपकी Strategy में बस एक चीज जो है वो ऐड हो गई कि भाई हमें ब्लॉग जो है वो भी क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसके हिसाब से आपको समझना पड़ेगा कि Website जो है वो ब्लॉग के अकॉर्डिंग है या नहीं है। या जब आप सर्चेस देख रहे होंगे तो आप देखेंगे कि इन सर्चेस के ऊपर जब हम SEO के लिए जाएंगे तो इन सर्चेस के अकॉर्डिंग हमारी Website है या नहीं है, तो Website का जो आपका स्ट्रक्चर है वो SEO फ्रेंडली है या नहीं है। तो आपको फिर ये भी समझना पड़ेगा कि आपको आपकी Website का जो SEO है वो करना है। तो उस पर्टिकुलर केस में SEO भी एक एलिमेंट जो है वो अब जुड़ गया कि हमें भाई हमारे Digital Marketing Strategy में SEO को भी ध्यान में रख के आगे जो है चीजें वो करनी है। फाइन, तो ये सारी चीजें होती हैं जब आप सर्चेज वगैरह को स्टडी करना शुरू कर देते हैं कि गूगल के ऊपर कौन से सर्चेज हो रही हैं। वहीं पर अगर गूगल के ऊपर आप जैसे ये देखो कि लोअर फनल के सर्चेज ज्यादा हो रही हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, लैंडिंग पेजेस बनाने पड़ेंगे और लीड्स को आपको कैप्चर करना पड़ेगा जो कि आपके हॉट प्रोस्पेक्ट्स होंगे। तो ये भी आपको Strategy में समझना है और इस चीज का ध्यान रखना है कि जहां पर हमें Website की जरूरत पड़ेगी वहां पर हम Website के ऊपर ट्रैफिक भेजेंगे। अगर हमें लगता है कि हमें लीड्स कैप्चर करना है, बिजनेस का नेचर ऐसा है जहां पर हमें लीड्स कैप्चर करना है, तो लीड्स आप नॉर्मल Website से नहीं कैप्चर कर पाएंगे पेड एड्स चलाकर, उसके लिए आपको लैंडिंग पेज बनाने पड़ेंगे। आपकी स्ट्रेटजी में यह भी होना चाहिए कि मैं दो तरीके के लैंडिंग पेज बनाऊंगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलता हूं, अगर कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है, फाइन, ये हम मान के चल रहे हैं कि अगर कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है तो उसके लिए जो हुक है वो क्या बन जाएगा कि हम भाई फ्री डेमो क्लासेस जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, वन वीक की फ्री डेमो क्लासेस। तो अब ये जो हुक है ना, ये जो मेन चीज है, इसके अराउंड हम एक सॉलिड लैंडिंग पेज जो है वो डेवलप करेंगे और उस कोचिंग से रिलेटेड जो कीवर्ड्स होंगे उनको हम रखेंगे Google Ads के अंदर और गूगल से जो पेड ट्रैफिक है वो हम लेकर आएंगे अपने लैंडिंग पेज के ऊपर। और वहां पर उस हुक की वजह से वो जो हमारा कॉल टू एक्शन का एलिमेंट हो गया कि fill this form to register for one week of free demo classes, उसके बेसिस पर हम वहां पर लीड्स को कैप्चर करें। अब ये चीज आप अपनी Website के ऊपर नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि जब आप लैंडिंग पेज बनाते हो तो उसका एक स्पेसिफिक पर्पस होता है, बट जब Website के पेजेस की हम बात करते हैं तो वहां पर हमारे सीटीएस वगैरह उतने स्ट्रांग नहीं हो पाते हैं, हम ऑफर्स वगैरह वहां पर Website के ऊपर नहीं डालते हैं, वहां पर जनरली थोड़ा सा इंफॉर्मेशनल कॉन्टेंट होता है। वहीं पर लैंडिंग पेज स्पेसिफिकली एक पर्पस के लिए बनाए जाते हैं। तो क्योंकि आप उस Website के ऊपर SEO कर रहे होंगे तो ऐसा तो है नहीं कि आज आपने अपना ऑफर बदल दिया तो उस पेज को भी आप बदल देंगे, जो आपकी Website का पेज है वो तो SEO आप उस पेज के ऊपर कर रहे हैं तो उसका कंटेंट जो है वो तो कांस्टेंट रहेगा ना। वहीं पर लैंडिंग पेज क्या है, लैंडिंग पेज के ऊपर ऑफर्स हैं, तो वो तो अगर आपको लग रहा है कि ये ऑफर नहीं काम कर रहा है तो तीन महीने बाद आप दूसरा लैंडिंग पेज बना दोगे, तो आपको डिफरेंस समझना पड़ेगा कि कहीं आपका काम Website से होना है। जैसे जब मैं SEO की बात कर रहा हूं तो SEO Website पे होगा, कभी भी लैंडिंग पेज पे SEO नहीं होता। लैंडिंग पेज पे हम जनरली पेड ट्रैफिक भेजते हैं। तो ये कहां से पता चलेगा कि लैंडिंग पेज बनाने की जरूरत है या नहीं है? ये तब पता चलेगा जब आप ये सारे काम कर रहे होंगे, सर्चेज वगैरह को प्रॉपरली एनालाइज कर रहे होंगे। जब आप कॉम्पिटिटर्स को एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे कॉम्पिटिटर ऐड चला रहा है, वो ऐड कहां पर जा रहा है, वो इस टाइप के लैंडिंग पेज के ऊपर जा रहा है। तो डेफिनेटली अगर वो ऐड चला रहा है और अच्छा खासा बजट उसने खर्च किया और वो लैंडिंग पेज के ऊपर ट्रैफिक लेकर जा रहा है, वहां से वो लीड्स को कैप्चर कर रहा होगा, तभी वो ऐड चला रहा है, वरना वो ऐड बंद कर देगा। तो इस टाइप से आपको चीजें जो है वो समझ में आने लगेंगी कि आपकी जो Digital Marketing Strategy है वो किस तरीके की होनी चाहिए। तो जैसे मैंने यहां पर एक आईआईटी कोचिंग वाला एग्जाम्पल लिया, तो अगर कोई IIT coaching in Delhi search करता है तो इसके लिए अगर आप SEO Strategy बनाओगे तो उसको Website के किसी पेज के ऊपर लेकर जाओगे, लेकिन अगर एड्स की स्ट्रेटजी बनाओगे तो आप उसको एक लैंडिंग पेज के ऊपर लेकर जाओगे। देखो ये बात मैं कई बार बोल चुका हूं कि आज भी मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं जो लैंडिंग पेजेस पे इन्वेस्ट नहीं करते, मतलब उनको पैसा बहुत खर्च करना है, उनको पांच लाख दस लाख रुपए का उनका एड बजट है, ठीक है, ओवरऑल उनको इतना पैसा खर्च करना है, लेकिन वो दस हजार रुपए पंद्रह हजार रुपए लैंडिंग पेज के ऊपर नहीं खर्च कर रहे हैं, उसकी कॉपी राइटिंग पे नहीं खर्च कर रहे हैं। ये थोड़े से ध्यान देने वाली चीज है, ये एजेंसीज को भी समझना चाहिए, ये जो बिजनेस ओनर्स हैं उनको भी समझना चाहिए कि आप इतना ह्यूज बजट जो है वो आप खर्च करने जा रहे हैं और आप अपने लैंडिंग पेज पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। कई बार हम भी देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो है वो लैंडिंग पेज को अवॉइड करते हैं कि हमें लैंडिंग पेज की जरूरत नहीं है, हम इसी Website के ऊपर चला दें। ऐसा नहीं है, आप इस चीज को समझो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है लैंडिंग पेज, उसका भी ठीक होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो लैंडिंग पेज के ऊपर भी फोकस होना चाहिए। फाइन, यहां पर लिखा हुआ है parallelly develop presence on social media, choose platforms according to the nature of the business. जिस तरीके का आपके बिजनेस का नेचर है उस टाइप का आप अपना सोशल मीडिया का जो प्लेटफॉर्म है वो चुनेंगे और उसके ऊपर आप अपनी ब्रांडिंग या जो सोशल मीडिया प्रेजेंस से रिलेटेड चीजें हैं उसको आप वहां पर करेंगे। तो ये सारी चीजें जब आप स्टडी करेंगे तभी आपके पॉइंट्स निकल के आएंगे कि आपकी Digital Marketing की जो स्ट्रैटेजी है वो किस तरीके की होनी चाहिए। मतलब ये सारी चीजें होती हैं उसके अंदर। अगर मैं किसी भी बिजनेस की Digital Marketing Strategy बनाता हूं तो उस बिजनेस का जो नेचर है वो मैं समझने की कोशिश करता हूं स्टार्टिंग से ही, उस बिजनेस का जो टारगेट ग्रुप है वो समझने की कोशिश करता हूं, उस बिजनेस को लेकर इंटरनेट पे क्या चल रहा है, लोग क्या सर्च कर रहे हैं, Facebook के ऊपर लोग किस टाइप से ऐड चला रहे हैं, वो मैं स्टडी करता हूं। उसके बाद सर्चेस के बाद मैं डिसाइड करता हूं कि अच्छा ये सर्चेस ज्यादा हो रही हैं तो SEO की तरफ इनको लेकर जाएंगे, इसके अराउंड हम ब्लॉग लिख सकते हैं, इस इंफॉर्मेशनल, अ, इंटेंट के अराउंड हम पंद्रह बीस ब्लॉग्स जो हैं वो, अ, तैयार कर सकते हैं, आर्टिकल्स तैयार कर सकते हैं। और ये वाले जो हमारे कीवर्ड्स हैं, जो बॉटम ऑफ द फनल वाले हमारे कीवर्ड्स हैं, इनके लिए हम सॉलिड लैंडिंग पेज बनाकर एड्स रन करेंगे। अब जब हम एड्स की बात करते हैं, जैसे ही एड्स शब्द आ जाता है वैसे ही मीडिया प्लानिंग की बात होने लगती है, ठीक है, कि भाई एड्स तो आप चलाओगे, भाई आपके पास ऑप्शन है, आप Facebook Ads चला सकते हो, नेटिव एड्स चला सकते हो, Google Ads चला सकते हो, तो भाई क्लाइंट का बजट किस तरीके से स्प्लिट हो, कहां पर कितना पैसा आप डालोगे, ये सारी चीजें आपको कैसे पता चलेंगी? जब आप बिजनेस को ठीक तरीके से समझ रहे होगे, कीवर्ड्स वगैरह की क्लियरिटी होगी, तो आप कुछ इस टाइप का जो मीडिया प्लान है वो बनाते हो और अपने क्लाइंट के सामने आप प्रेजेंट करते हो। अगर आपका खुद का बिजनेस भी है तब भी आप मीडिया प्लान जरूर बनाओ कि हम किस टाइप के जो कैंपेन्स है वो रन करेंगे, ठीक है, और किस टाइप के कैंपेन का यहां पर आप पर्पस भी ऐड कर सकते हो कि इस कैंपेन का जो पर्पस है वो ये होगा, इस कैंपेन की जो मेन केपीआई है वो ये होगी, इस चीज के लिए मैं इस कैंपेन को रन कर रहा हूं। अब इस कैंपेन में मैं क्या बजट स्पेंड करूंगा, जो हमारा बजट है। अब ये प्लानिंग थर्टी डेज की भी हो सकती है, फिफ्टीन डेज की भी हो सकती है, ये एक टेस्ट मीडिया प्लान भी हो सकता है। बहुत सारे मेरे, लोग मेरे से बोलते हैं कि सर टेस्ट मीडिया प्लान हमको दे दीजिए एक दस दिन का, हम जरा इस चीज को टेस्ट कर लेते हैं। तो हम टेस्ट मीडिया प्लान भी बना देते हैं अपने क्लाइंट्स के लिए कि भाई ये पंद्रह दिन का एक टेस्ट मीडिया प्लान है। तो अकॉर्डिंग टू जो रिसर्च हमने करी है इंटरनेट के ऊपर कि Facebook एंड Instagram के ऊपर आपकी निश में हमें लगभग इतना सीटीआर मिल जाएगा, इतनी सीपीसी मिल जाएगी और हम इतनी जो लीड्स हैं उसको एक्सपेक्ट कर रहे हैं इतने कॉस्ट में, कितना पैसा खर्च कर रहे हैं, कितनी लीड्स एक्सपेक्ट कर सक-, कर रहे हैं, तो एक्सपेक्टेड सीपीएल तो यहां से निकल आएगी ना।
अब ये जो है ना, ये वेरी हो सकता है, ये एस्टिमेटेड फिगर्स होती है, भविष्य कोई नहीं प्रिडिक्ट कर सकता, ये आपको समझना पड़ेगा, ये एस्टिमेटेड फिगर्स होती है। बट जितना ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा उतने बेहतर तरीके से आप मीडिया प्लानिंग जो है वो कर पाएंगे कि मेरे को बजट जो है वो कहां पर लगाना है, किस प्लेटफॉर्म के ऊपर हमें ज़्यादा बजट लगाना है, किस प्लेटफॉर्म के ऊपर हमें कम बजट लगाना है, कहां से हमको कितना इंप्रेशन। और देखो ये बात आपको समझ में आने लगी होगी कि सर्च के ऊपर जो, अ, इंटेंट है वो हाई होती है, तो सर्च के ऊपर हमें जो सीटीआर है वो अच्छा मिलेगा, वहीं पर डिस्प्ले के ऊपर हमें उतना अच्छा सीटीआर नहीं मिलेगा, वहीं पर Facebook Instagram के ऊपर उतना अच्छा हमें सीटीआर नहीं मिलेगा सर्च के कंपैरिजन में। तो ये तो आपको पता ही चल जाता है। तो आप एक एवरेज सीटीआर लेकर कुछ प्रोजेक्शन आप करते हो कि लगभग लगभग जो लीड की कॉस्ट है वो कितनी आएगी। कई बार ऐसा भी होता है लोग हमसे पूछते हैं कि सर क्या हम एक ही मीडिया प्लान के ऊपर डिपेंडेंट हो, अगर उन्हें कुछ डाउट लगता है ना तो हम ही लोग कई बार करते हैं दो से तीन मीडिया प्लान्स बना लेते हैं, ठीक है, दो से तीन मीडिया प्लान्स बना लेते हैं। और ये सारे जो हमारे मीडिया प्लान्स होते हैं ये हमारे प्रोजेक्टेड ही मीडिया प्लान्स होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि हम ये बोल देते हैं कि ये हो जाएगा सर अपने क्लाइंट से, है ना, ये प्रोजेक्शंस होते हैं और हम लोग इसके आसपास ही होते हैं। बट ये बनाने से आपको समझ में ये चीज आ जाती है स्ट्रैटेजी वाइज कि भाई कहां पर किस टाइप से और किस स्ट्रैटेजी के अराउंड कितना बजट हम लोग स्पेंड करेंगे। जैसे रीमार्केटिंग की स्ट्रैटेजी है यहां, तो रीमार्केटिंग से हम क्या एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं। और ये भी होता है कई बार क्लाइंट के पास पहले से कुछ डेटा होती है, उसके बेसिस पर मीडिया प्लानिंग करना हमारे लिए और भी थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो ये सारी चीजें होती है। अभी आपको ये समझना है कि ये मीडिया प्लान होता है, ये भी आपकी Digital Marketing Strategy का ही एक पार्ट है। मीडिया प्लान is basically कि जो आप मीडिया बाइंग करोगे, जो आप एड्स रन करोगे, उस पे जो स्पेंड होगा वो कैंपेन वाइज आप किस तरीके से स्पेंड करोगे और वहां से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो। उसी के बाद अगर मैं यहां पर बात करूं तो स्ट्रैटेजी भी है, जैसे चैनल हो गया, गूगल सर्च, गूगल डिस्प्ले। तो गूगल डिस्प्ले के ऊपर हमारी स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, किस टाइप के एड्स रन करेंगे और बजट स्प्लिट कितना है। जैसे अगर हमारा एक लाख का बजट है तो सर्च के लिए हम पूरे का पूरा एक लाख यूज कर रहे हैं और दूसरा जो हमारा एक लाख का बजट है वो इस टाइप से डिवाइड हो जाएगा, थर्टी के यहां, फोर्टी के यहां, थर्टी के यहां। तो ये आप इनिशियली रखोगे, देखो ये चीजें over the period of time result के अकॉर्डिंग चेंज भी होती है, बट शुरुआत करने के लिए तो कोई प्लान आपके पास होना चाहिए ना। ऐसा तो है नहीं कि आप सुबह उठोगे और सोचोगे नहीं नहीं आज ना सर्च एड चला देते, ऐसा नहीं होता है भाई। स्टार्टिंग में बिजनेस को समझ के, कंपटीशन को समझ के, गूगल की सर्चेस समझ के, जो डेटा इंटरनेट पर है उसको समझ के कुछ तो प्लान आपको करना पड़ेगा ना। That is basically Digital Marketing Strategy. Plans के साथ ये होता है कि जब आप प्लान करते हो और उसके बाद प्लान को एग्जीक्यूट करते हो तो उसके रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं। जब उसके रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं तो फिर over the period of time कई बार आपको इस प्लान को छोड़ना भी पड़ता है। कई बार ऐसा होता है कि हम जो प्लान तीस दिन का बनाते हैं, अगर हमें पंद्रह दिन में कुछ दूसरे टाइप के रिजल्ट्स दिखने लगते हैं तो हम वहीं पर उस चीज को रोक देते हैं और वहीं से फिर हम नेक्स्ट प्लान जो है वो बना लेते हैं, ठीक है। बिकॉज यू नेवर नो कि रियल टाइम में क्या हो रहा है। प्लान जो आप बनाते हो that is only based on the data, जो आपके पास डेटा है उसी के बेसिस पर आप प्लान बना सकते हो, थोड़ी बहुत फोरकास्टिंग कर सकते हो, बट भविष्य में क्या होने वाला है इसको आप नहीं समझ सकते। तो कई बार ऐसा हुआ है कि हम तीस दिन का प्लान बनाते हैं, पंद्रह दिन बाद हमें लगता है कि हमारे प्लान के अकॉर्डिंग चीजें नहीं चल रही, उससे अच्छी या उससे खराब चल रही है, तो फिर से हम प्लान वहां पर चेंज कर देते हैं। अब ऐसा नहीं है कि तीस दिन का प्लान बनाया तो बैठे रहेंगे कि भाई तीस दिन तक ही चीजें जब तक नहीं हो जाएंगी तब तक हम इस प्लान को नहीं जो है वो, अ, टच करेंगे, इस प्लान को चेंज करने की कोशिश नहीं करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। बट जब आप कैंपेन स्टार्ट करते हो, जब आप बिजनेस की Digital Marketing स्टार्ट करते हो, इनिशियली आपके पास जरूर स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, उसी स्ट्रैटेजी के बेसिस पर आपकी टीम, क्लाइंट सब डिपेंडेंट होकर जो है वो काम स्टार्ट करते हैं। Over the period of time result के बेसिस पर वो चीजें प्लस माइनस करी जाती है और करनी भी चाहिए, ठीक है। बट मीडिया प्लान वगैरह आपको, अगर आप अच्छी एजेंसी के साथ काम कर रहे हैं या आप, अ, अच्छे क्लाइंट्स के साथ काम करें, ठीक ठाक बजट वाले क्लाइंट के साथ काम कर रहे हैं, तो मीडिया प्लानिंग वगैरह आपको करनी पड़ेगी, ये करना चाहिए। अच्छी एजेंसीज ये सारे काम करती हैं, मीडिया प्लानिंग वगैरह जो है वो क्लाइंट को देती हैं कि हम किस टाइप से करेंगे, जिससे क्लाइंट को थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि भाई हमारी जो सीपीएल है वो कितने के अराउंड जो है वो एक्सपेक्टेड है, ठीक है। वो थोड़ा सा एक आइडिया हो जाता है, बट काफी रिसर्च करके आप इस चीज तक पहुंच सकते हैं, थोड़ा बहुत आपको एक्सपीरियंस भी लगेगा। मुद्दे पे वापस आते हैं। पर्पस जो था इस वीडियो का वो ये था कि आखिर Digital Marketing Strategy में क्या-क्या होता है। बिजनेस को समझना है, फिर से टारगेट ग्रुप को समझना है, तीसरे नंबर पे कॉम्पिटिटर्स को समझना है, इंटरनेट पे क्या हो रहा है उसको समझ-, समझना है, ठीक है। जो क्वेरीज हो रही हैं, जो सर्चेज हो रही हैं, उसके अराउंड क्या स्ट्रेटजी कैसे आप बना सकते हैं वो आपको डिवाइस करनी, कौन से प्लेटफॉर्म्स आप यूज करेंगे। अगर आप स्पेंड कर रहे हैं तो media plan, media buying plan आपके पास होना चाहिए, स्ट्रेटजी होनी चाहिए, दैट्स इट. यही सारी चीजें डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस के लिए अलग हो जाएंगी, क्योंकि जब मैं स्पेसिफिक बिजनेस की बात करूंगा तो ये चीज मेरे को पता होगी। जैसे मैं कोचिंग की बात कर रहा हूं तो मेरे को नेचर ऑफ द बिजनेस पता है। जैसे मैं कस्टमर पर्सोना की बात कर रहा हूं तो अब मेरे को कोचिंग का कस्टमर पर्सोना पता है, तो मैं थोड़ा स्पेसिफिक हो गया। बट हर बिजनेस के लिए ये चीज आपको करनी पड़ेगी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो से काफी कुछ सीखा होगा आपने। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करें, दूसरे लोगों तक पहुंचाएं जिनको इस टाइप के वीडियोस की जरूरत है। बहुत सारा Digital Marketing से related content, premium content, authentic content आपको इस चैनल के ऊपर मिलेगा। हम वही वीडियो के अराउंड कंटेंट बनाते हैं जिसके ऊपर हमने प्रैक्टिकली काम किया होता है, जिसके ऊपर हमें एक्सपीरियंस होता है, उसी के अराउंड आपको यहां पर कंटेंट मिलता है। दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और दूसरे लोगों तक इस चैनल को पहुंचाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.